इस नदी में कोई सामान फेगेंगे अगर मैं उस सामान को धून लाया तो मैं फेकने वाले को मार दूँगा अगर मैं उस सामान को ढून पाने में नाकाम हुआ तो मैं उसका खुलाम बन जाओंगा मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है जो मैं शहजादे जैसे दिख रहे इस नौजवान से शुरुआत करता हूँ मैं मुड रहा हूँ तुम जल्दी से कोई चीज नदी में फेको अगर फेकने में देरी की तो मैं तुमें मार दूँगा शर्ट के मताबिक अब मैं नदी में जाकर उस चीज को ढूनूँगा जो तुमने नदी में फेकी है मिल गई सुई तुमने यस तुई नदी में फेकी दी मैं इसे डून लाया हूँ शर्ट के मताबिक अब तुम मरने के लिए तयार हो जाओ वैसे मैं तुम सब को एक साथ मारूँगा अब बारी तुम्हारी है तुम सफेड टोपी वाले नदी में कुछ फेको मैं पलट रहा हूँ शर्ट के मताबिक मैं फिर से नदी में जा रहा हूँ अगर तुम्हारी फेकी हुई चीज लाने में नाकाम रहा तो तुम्हारा गुला हो जाओंगा वरना मरने के लिए तयार रहना मिल गई चिफ तुमने ये चिफ नदी में फेकी थी मैं इसे ढूंड लाया हूँ शर्ट के मताबिक अब तुम्हारी मौत में नुश्चत है अब बारी तुम्हारी है और तुम्हारे सामने खड़ी है और तुम मुस्कुरा रहे हो तुम्हारी ये मुस्कराइट अभी खत्म जाएगी मैं पलट रहा हूँ तुम भी जल्दी से नदी में कुछ फैको तुम्हारा वाक्त खत्म हुआ अब मैं नदी में जाता हूँ और उसे ठून कर लाठू अरे नदी में तो कुछ भी नहीं मिल रहा है पूरी नदी खंगाई डाली नेकिन नदी में कुछ भी नहीं लगता है मुझे हार माननी पड़ेगी क्यों क्या हुआ मेरे आका मैं आपसे हार गया आज से मैं आपका गुलाम हुआ, बताओ मेरे लिए क्या हुप्म है मेरे आखा सबसे पहले तुम ये वादा करो, कि तुम इन दोनों को कोई नुक्सान नहीं पहुचाओगे जो हुप्म मेरे आखा, मैं इनकी जिंदगी बख्षता हूँ लेकिन मेरे आखा मुझे ये तो बता दीजीज़िये कि आखा अपने नदी में क्या फेका था, जिसे मैं धून नहीं सका तुम अगर जिन हो, तो हम तुम्हारे बाप हैं मैंने नदी में डिस्प्रिन फेकी थी, जो पानी में जाते ही घुल गई फिर तुम उसे कैसे ढून पाते बच्चु अब तुम हमारे साथ चलो चलो अब हम तुमें दिल्ली लिये चलते हैं दिल्ली में तुम्हें लिये बहुत काम हैं तुमसे देश हित में काम कराएंगे